नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 27 मई तक बढ़ा लॉकडाउन, 16 मई से नहीं चलेंगी बसें, शादी में 11 लोग को ही मिलेगी एंट्री। झारखंड में लॉकडाउन दो हफ्ते के लिए बढ़ा दिया गया है। इसके साथ ही राज्य से बाहर आने जाने पर रोक लगा दी गई है। अब बिना अनुमति के कोई भी बाहर नहीं जा पाएगा। सबके लिए आवागमन करने पर पास को अनिवार्य कर दिया गया है। अब राज्य में मौजूदा प्रतिबंधों के अलावा कुछ और सख्ती के साथ लॉकडाउन को 27 अप्रैल तक के लिए बढ़ा दिया गया है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में बुधवार को हुई उच्च स्तरीय बैठक में यह निर्णय लिया गया। नए नियम के अनुसार अब शादी समारोह में 50 लोगों के स्थान पर केवल 11 लोग ही शामिल हो सकेंगे। राज्य के बाहर आने जाने के लिए पास अनिवार्य कर दिया गया है। अब आने के लिए अनुमति लेनी होगी और कोरोना निगेटिव का प्रमाण पत्र दिखाना होगा। बता दें, आगामी 16 मई से लॉकडाउन में सख्ती बढ़ाई जाएगी। प्रवासी मजदूरों के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी। झारखंड सरकार ने प्रवासी मजदूरों की समस्याओं के समाधान के लिए प्रवासी नियंत्रण कक्ष तैयार किया है। साथ ही हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं। इसके माध्यम से देश के विभिन्न राज्यों में रहने वाले मजदूरों की समस्याओं का समाधान किया जाएगा। बता दें, श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि इस कोरोना महामारी में मजदूरों की हर समस्या के समाधान के लिए सरकार तत्पर है। पिछली बार भी लाखों की संख्या में श्रमिकों को मदद की गई थी। इस बार भी उन्हें किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसके लिए कंट्रोल रूम बनाया गया है। इसमें फिया फाउंडेशन भी सहयोग कर रहा है। बता दें, प्रवासी मजदूर इन नंबरों पर फोन कर बात कर सकते हैं। जीरो छः सौ इक्यावन चौबीस इक्यासी जीरो पचपन, जीरो छः सौ इक्यावन चौबीस आठ सौ अंठावन, जीरो छः सौ इक्यावन चौबीस आठ सौ तिरासी। वहीं व्हाट्सएप नंबर चौरानवे सत्तर तेरह पच्चीस इक्यानवे, चौरानवे इकतीस तैंतीस चौंसठ सत्ताईस पर संपर्क कर सकते हैं। झारखंड में 16 मई से सख्ती, शादी में सिर्फ 11 लोग होंगे शामिल। अब राज्य में मौजूदा प्रतिबंधों के अलावा कुछ और सख्ती के साथ स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को दो सप्ताह यानी 27 मई तक के लिए बढ़ा दिया गया है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में बुधवार को हुई उच्च स्तरीय बैठक में यह निर्णय लिया गया। नए नियम के अनुसार अब शादी समारोह में 50 लोगों के स्थान पर केवल 11 लोग ही शामिल हो सकेंगे। वहीं 16 मई से निजी वाहनों से राज्य के बाहर आने जाने के लिए भी ई पास अनिवार्य कर दिया गया है। बता दें, कोरोना के संक्रमण की चैन तोड़ने हेतु लॉकडाउन के नियमों को और कड़ा करने का फैसला लिया है। ग्रामीण इलाकों में संक्रमण रोकने पर जोर, आंगनबाड़ी कर्मियों को मिलेगा 5 लाख मेडिकल किट। झारखंड के सीएम hemant Soren ने कोरोना महामारी का संक्रमण ग्रामीण इलाकों में फैलने से रोकने पर जोर देते हुए कहा कि शहरी इलाकों में कुछ दिन पहले जो अफरा तफरी थी उस पर कुछ नियंत्रण हुआ है, लेकिन राज्य की 75% आबादी ग्रामीण इलाकों में रहती है। वहां भी संक्रमण रोकने के लिए त्वरित ढंग से सरकार कोशिश कर रही है। आंगनबाड़ी स्तर पर 5 लाख मेडिकल किट दिए गए हैं और ज़रूरत के अनुसार रिटायर्ड डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ की भी मदद ली जाएगी।
झारखंड के प्राइवेट हॉस्पिटल में कोविड उपचार की दरें तय। झारखंड की हेमंत सरकार कोरोना संक्रमण की चैन तोड़ने को लेकर हर संभव प्रयास कर रही है। वहीं इस संकट की घड़ी में प्राइवेट हॉस्पिटल कोरोना संक्रमितों से अधिक पैसा न ले, इसके तहत कोविड उपचार की दरें तय की गई है। बता दें, निर्धारित दर से अधिक रकम लेने पर प्राइवेट हॉस्पिटल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। वहीं हर दिन की दरों में पीपीई किट व सुरक्षा के अन्य उपकरण भी शामिल हैं। बता दें कि किसी प्राइवेट हॉस्पिटल द्वारा तय दरों से अधिक मांग करने पर हेल्पलाइन नंबर 104 पर शिकायत दर्ज कर सकते हैं। हजारीबाग में 5000 बच्चों की दो माह की फीस माफ। कोविड 19 संक्रमण की दूसरी लहर और जारी आंशिक लॉकडाउन को लेकर अभिभावकों की परेशानियों को देखते हुए हजारीबाग में एजेंस हाई स्कूल और डीपीएस स्कूल प्रबंधन ने सराहनीय पहल की है। बता दें, प्रबंधन ने चालू सत्र में स्कूल के करीब 5000 बच्चों की दो महीने की मासिक फीस में छूट देने का फैसला लिया है। यानी वर्तमान सत्र 21-22 में अभिभावकों को सिर्फ 10 महीने का ही मासिक शुल्क एजेंस हाई स्कूल और डीपीएस स्कूल में जमा करना पड़ेगा। टाइफाइड जैसे लक्षण लेकर आ रहा है कोरोना संक्रमण। कोरोना महामारी की दूसरी लहर में धनबाद में अब नई समस्या आ खड़ी हुई है। बता दें, टाइफाइड के अधिकांश मामले जांच के बाद कोरोना संक्रमित निकल रहे हैं। लगातार बुखार होने पर पैथोलॉजी जांच में लोगों की रिपोर्ट टाइफाइड की आ रही है, लेकिन मरीजों के लक्षण पूरे तरह से कोविड के दिख रहे हैं। ऐसे मरीजों की बढ़ती संख्या पर जिला स्वास्थ्य विभाग परेशान है। जिला के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल और सदर अस्पताल में काफ़ी संख्या में मरीज ऐसी शिकायत लेकर आ रहे हैं। कोविड से संक्रमित होने वाले लोग बता रहे हैं कि उन्हें पहले टाइफाइड बताया गया था, लेकिन जब उन लोगों ने कोरोना वायरस की जांच कराई तो वह संक्रमित पाए गए। महाराष्ट्र और गुजरात से चलने वाली है 25 ट्रेनें। गुजरात से लौटने वाले यात्रियों के लिए 19 मई को चलने वाली अहमदाबाद कोलकाता स्पेशल ट्रेन में टिकटों की बुकिंग 12 मई की सुबह से शुरू हो चुकी है। झारखंड के बाहर आने जाने पर पास लेना जरूरी। झारखंड में लॉकडाउन दो हफ्ते के लिए बढ़ा दिया गया है। इसके साथ ही राज्य से बाहर आने जाने पर रोक लगा दी गई है। बता दें, अब बिना अनुमति के कोई भी बाहर नहीं जा पाएगा। अब आने जाने के लिए अनुमति लेनी होगी और कोरोना निगेटिव का प्रमाण पत्र दिखाना होगा। बता दें, आगामी 16 मई से लॉकडाउन में सख्ती बढ़ाई जाएगी। अंतर्राज्यीय व अंतर जिला बसों का परिचालन बंद होगा। इसके लिए परिवहन विभाग ट्रेवल एडवाइजरी जारी करेगा। झारखंड में तैंतालीस सौ बासठ नए केस मिले हैं। झारखंड में संतानवे मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या इकतालीस सौ बयासी है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पचास हज़ार चार सौ सड़सठ है। भारत में तीन लाख बासठ हज़ार तीन सौ नवासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख अंठावन हज़ार तीन सौ बावन है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतीस लाख छः हज़ार एक सौ पाँच है। भारत में तीन लाख इक्यावन हज़ार सात सौ चालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी तिरासी सौ इकतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में तैंतालीस सौ बासठ नए केस मिले हैं, जो बोकारो से एक सौ बयालीस, चतरा दो सौ सड़सठ, देवघर एक सौ सैंतीस, धनबाद एक सौ साठ, dumka सड़सठ, पूर्वी सिंहभूम चार सौ नवासी, गढ़वा एक सौ अट्ठाईस, गिरिडीह एक सौ पाँच, गोड्डा पचासी, गुमला एक सौ दस, हजारीबाग चार सौ चौंतीस, जामताड़ा एक सौ दस, खूंटी एक सौ पैंतीस, कोडरमा एक सौ तैंतालीस, लातेहार एक सौ सैंतीस, लोहरदगा बासठ, पाकुड़ छः, पलामू तीन सौ दो, रामगढ़ दो सौ इकहत्तर, रांची छः सौ अंठावन, साहिबगंज चौंतीस, सरायकेला अंठावन, सिमडेगा एक सौ सोलह, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ सोलह मरीज मिले हैं। झारखंड में स्वस्थ हुए तिरासी सौ इकतीस मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो सात सौ तिरसठ, चतरा चार सौ तिहत्तर, देवघर चार सौ अट्ठासी, धनबाद दो सौ सत्रह, dumka एक सौ चार, पूर्वी सिंहभूम आठ सौ तिहत्तर, गढ़वा छत्तीस, गिरिडीह एक सौ इकहत्तर, गोड्डा एक सौ दस, गुमला दो सौ चौंतीस, हजारीबाग चार सौ बावन, जामताड़ा सतासी, खूंटी एक सौ तीन, कोडरमा तीन सौ बारह, लातेहार छः सौ सत्रह, लोहरदगा एक सौ बयालीस, पाकुड़ एक सौ दस, पलामू तीन सौ छिहत्तर, रामगढ़ एक सौ साठ, रांची दो हज़ार बीस, साहिबगंज छियालीस, सरायकेला एक सौ तीन, सिमडेगा अठहत्तर, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ छप्पन मरीज स्वस्थ हुए हैं। अठारह प्लस वैक्सीनेशन की तैयारी में प्रशासन। झारखंड में 18 प्लस टीकाकरण अभियान 14 मई से शुरू हो रही है। इसको लेकर राज्य सरकार अंतिम तैयारी में जुटी है। इसी के तहत रांची डीसी छवि रंजन ने जिले में वैक्सीनेशन की क्या तैयारी है इसकी समीक्षा की। उन्होंने शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में 18 प्लस टीकाकरण के लिए विभिन्न केंद्रों में कोविड प्रोटोकॉल के अनुसार व्यवस्था सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। वहीं वैक्सीनेशन के लिए 10 सेंटर बनाए गए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री ने मांगे राज्य के लिए विशेष सहूलियत। कोरोना संक्रमण की स्थिति और उसके समाधान को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन झारखंड समेत अन्य राज्यों के स्वास्थ्य मंत्री से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की। इस दौरान डॉक्टर हर्षवर्धन राज्य में कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थिति से अवगत भी हुए। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता भी इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में शामिल हुए। इस दौरान श्री गुप्ता ने केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन से राज्य में विशेष सहूलियत देने का आग्रह किया। इस अवसर पर झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने मांग किया कि सरकार ने ऑक्सीजन की बढ़ते जरूरत को ध्यान में रखते हुए गुजरात से चार हजार ऑक्सीजन सिलेंडर को खरीदने का ऑर्डर दिया है, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को फैक्ट्री में लिक्विड ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होने के कारण सिलेंडर नहीं मिल रहा है, इसलिए केंद्र सरकार हस्तक्षेप कर अनुमति प्रदान करे। स्वास्थ्य कर्मियों का 50 लाख का बीमा करा रही है सरकार। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री Hemant Soren कोविड नाइन्टीन के बढ़ रहे संक्रमण को लेकर जनप्रतिनिधियों के साथ तीन दिनों से मंथन का सिलसिला लगातार जारी है। बता दें, इस क्रम में मुख्यमंत्री ने बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के सांसदों और विधायकों के साथ विस्तार से चर्चा की। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा कि फ्रंटलाइन वर्कर्स के तौर पर काम कर रहे चिकित्सक, नर्स समेत सभी स्वास्थ्य कर्मियों का पचास लाख का बीमा सरकार करा रही है। इसके अलावा कोरोना की वजह से जिन स्वास्थ्य कर्मियों की मौत हो चुकी है, उनके लंबित बीमा राशि के भुगतान की दिशा में सरकार ने प्रयास तेज कर दिए हैं।
बिरसा मुंडा जेल में बनेगा आइसोलेशन वार्ड। झारखंड के रांची में स्थित बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में तैनात पुलिसकर्मी और कैदी अगर कोरोना संक्रमित होते हैं तो उन्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, उनका इलाज जेल में ही होगा। इसके लिए जेल में अस्थायी कोविड नाइन्टीन सेंटर खोला जा रहा है। बता दें, कोविड वार्ड बनाने की प्रक्रिया आरंभ कर दी गई है। इसके लिए जेल आईजी वीरेंद्र भूषण की ओर से सभी सेंट्रल जेल, मंडल कारा, उपकारा, ओपन जेल, महिला प्रोबेशन होम और कारा प्रशिक्षण संस्थान के अधीक्षकों को आदेश दिया गया है। हाई कोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन ने वकीलों से कोर्ट खोलने को लेकर मांगी राय। झारखंड स्टेट बार काउंसिल के निर्देश के बाद जिला बार एसोसिएशन और अन्य एसोसिएशन कोर्ट खोलने, यहां मौजूद व्यवस्था को जारी रखने के लिए वकीलों से राय विचार करने में लग गए हैं। इसे लेकर झारखंड हाई कोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन ने हाई कोर्ट से संबंधित अधिवक्ताओं से उनका मंतव्य मांगा है। जेपीएससी झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ ने सीमित डिप्टी कलेक्टर की नियुक्ति में आरक्षण का लाभ देने के एकल पीठ के आदेश को खारिज कर दिया है। अदालत ने कहा है कि इस मामले में सरकार और जेपीएससी का पक्ष सही है, इसलिए एकल पीठ के आदेश को खारिज किया जाता है। बता दें, अखिलेश प्रसाद व मनोज कुमार की नियुक्ति संयुक्त बिहार में हुई थी। धन्यवाद।